पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने लोकसभा और राज्यसभा की सीटें बढ़ाने की वकालत की है। कार्यक्रम में प्रणब दा ने कहा कि अब लोकसभा क्षेत्रों की संख्या पाँच से बढ़ाकर 1000 कर देनी चाहिए। साथ ही राज्यसभा की सदस्य संख्या भी बढ़ानी चाहिए। उन्होंने कहा, भारत में निर्वाचित प्रतिनिधियों के लिए निर्वाचन क्षेत्र अनुपातहीन रूप से बड़ा है। इंडिया फाउंडेशन की ओर से आयोजित दूसरे अटल बिहारी वाजपेयी स्मृति व्याख्यान में प्रणब दा ने कहा कि आखिरी बार लोकसभा की सदस्य संख्या 1977 में बदली गई, तब 1971 की जनगणना के मुताबिक लोकसभा क्षेत्रों का निर्धारण हुआ। उस समय देश की आबादी 55 करोड़ थी। तब से अब तक देश की आबादी दो गुना से ज़्यादा बढ़ गई है। इसलिए लोकसभा क्षेत्रों के पुनर्गठन पर लगी रोक खत्म होनी चाहिए। सदन में बहुमत के दुरुपयोग को लेकर प्रणब दा ने कहा कि यदि सदन में पूर्ण बहुमत मिल जाए तो फिर कुछ भी और कैसा भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसे लोगों को जनता ने अतीत में अक्सर दंडित किया है। संसदीय लोकतंत्र में बहुमत स्थिर सरकार बनाने के लिए मिलता है। अगर पूर्ण बहुमत नहीं हो तो आप सरकार नहीं बना सकते। यही संसदीय लोकतंत्र का संदेश और उसकी आत्मा है। उन्नीस सौ बावन से अब लोगों ने किसी दल को संख्यात्मक बहुमत तो दिया, लेकिन सभी मतदाताओं के बहुमत ने किसी एक दल का समर्थन नहीं किया। सियासी दलों ने कभी इस संदेश को समझा ही नहीं। एक देश एक चुनाव पर संदेह जताते हुए उन्होंने कहा कि संविधान में संशोधन के जरिए ऐसा किया जा सकता है, लेकिन क्या गारंटी है कि भविष्य में जनप्रतिनिधि सरकार पर अविश्वास नहीं जताएंगे। राष्ट्रपति रहे मुखर्जी ने नया संसद भवन बनाए जाने के पीछे के तर्क पर भी सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि मुझे बहुत हैरानी होती है कि नए संसद भवन से भारत में संसदीय व्यवस्था के कामकाज में कैसे मदद मिलेगी या सुधार होगा। मुखर्जी ने कहा कि अगर लोकसभा की सीटें बढ़ाकर 1000 की जाती हैं तो सेंट्रल हॉल को निचला सदन बनाया जा सकता है और राज्यसभा को मौजूदा लोकसभा में स्थानांतरित किया जा सकता है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.